Welcome back दोस्तों, आप देख रहे हैं SR motoworld और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ। तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जब भी आप कोई second hand bike खरीदें तो उसका engine कैसे check करें। लोगों ने वीडियोस बनाई है कि जब भी आप second hand bike खरीदें पूरी bike कैसे check करें। पूरी bike check करना और फाइबर पार्ट्स पार्ट्स ये सब check करना तो कोई नॉर्मल आदमी भी कर सकता है, लेकिन मेन चीज़ होती है engine check करना, क्योंकि bike का दिल engine होता है और अगर engine आप में कोई गड़बड़ी हुई, engine अगर आप गड़बड़ engine वाली गाड़ी ले आए अपने घर तक, तो वो दिक्कत दे देगी और उसमें engine से फिर रिलेटेड बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी और फिर गाड़ी से दिल खराब हो जाता है। इसलिए engine की ही स्पेसिफिकली इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि engine कैसे check करें पूरी तरीके से और कैसे श्योर हो जाएं कि engine खुला नहीं है, या अगर खुला नहीं है तो अंदर से पूरा सही है, कोई उसमें प्रॉब्लम्स नहीं है। सबसे पहली चीज़ आपको बताता हूं कि जब भी आप कहीं गाड़ी देखने जाएं तो जो भी ओनर है उसके यहाँ आप सुबह के टाइम जाएं। सुबह के टाइम इसलिए नहीं कि आंखों से अच्छे से दिखेगा या कुछ टॉर्च मार के भी रात को देख सकते हैं, लेकिन सुबह के टाइम इसलिए जाएं क्योंकि engine जब कोल्ड कंडीशन में है, यानी कि पाँच से दस घंटे या दस से बारह घंटे से बंद है engine और उसके बाद आप उसे स्टार्ट कर रहे हैं, तो engine के बारे में सबसे ज़्यादा नॉलेज उसी टाइम पे आपको मिलती है। क्योंकि जब engine गर्म होता है तो उसके अंदर साउंड्स बढ़ जाते हैं, जैसे बेयरिंग का साउंड आने लगेगा क्योंकि ऑयल पतला हो जाता है, वॉल्व्स के साउंड आने लगेंगे, टाइमिंग चेन के साउंड आने लगेगा, इसलिए। लेकिन जब कोल्ड स्टार्टिंग में जब आप ठंडे engine को स्टार्ट करेंगे तो पहली बार आपको ये पता चल जाएगा कि वो एक सेल्फ में या एक किक में स्टार्ट हो रहा है या नहीं, अगर हो भी अगर नहीं हो रहा है तो आसानी से हो रहा है या नहीं। और दूसरी चीज़ आपको ये पता चलेगी कि उस टाइम कोई साउंड्स नहीं होंगे, कोई नॉर्मल साउंड्स नहीं होंगे। तो क्या होगा कि अगर आप दिन में कोई engine जैसे गर्म है ऑलरेडी और आप उसे check करते हैं तो उसमें जो नॉर्मल साउंड्स आते हैं टाइमिंग चेन, वॉल्व, इन सब के, उन नॉर्मल साउंड्स के पीछे एक एबनॉर्मल साउंड भी छुप जाएगा, तो वो आपको समझ में नहीं आएगा और आप नॉर्मल साउंड समझ के उसे ले आएंगे। तो आपको कोल्ड स्टार्टिंग के टाइम engine को check करना है कि उसमें कोई एबनॉर्मल साउंड तो नहीं आ रहा, काफ़ी स्मूथ चल रहा है engine, सही है या नहीं है। दो तीन मिनट उसे स्टार्ट करके खड़ा रखना है और आपको देखना है कि engine सही है या नहीं। फिर उसके बाद आप अपने ही हाथ से उसे वार्म अप करें तो आपको समझ में आ जाएगी ये चीज़। और एक प्रोडक्ट आया था मेरे पास review के लिए ज़ैप टेक की तरफ से, और ये है कार मोबाइल होल्डर। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कार मोबाइल होल्डर है ये, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट नहीं है, मेड इन चाइना प्रोडक्ट नहीं है, मेड इन कोरिया प्रोडक्ट है। क्वालिटी के मामले में बेस्ट प्रोडक्ट है। और अगर आप एक car mobile holder long term use के लिए खरीदना चाहते हैं जो टूटे ना या वाइब्रेशन ना दे कार चलाते टाइम, तो आप ये प्रोडक्ट बिल्कुल ज़रूर खरीद सकते हैं। मैंने इसको टेस्ट करा और बॉक्स ओपन ही है इसका, मैं इसको बहुत टाइम से टेस्ट कर रहा था तो उसके बाद ही मैं आपको ये सब बता रहा हूँ। और इसका कुछ टाइम बाद review भी एक कंप्लीट आपको देखने को चैनल पर मिल जाएगा, एक अलग वीडियो इस पर मैं बना दूंगा। और अगर आपको इसको खरीदना हो और इसके बारे में कोई भी डिटेल चाहिए हो तो नीचे बेस्ट बाय लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दिया है अमेजॉन का, वहां पे आप इसको जाके खरीद सकते हैं। दूसरी चीज आपको check करनी है कि engine में धुआं नहीं देना चाहिए। engine अगर धुआं दे रहा है तो उसमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। कभी धुआं देने वाली गाड़ी फोर स्ट्रोक व्हीकल ना खरीदें, टू स्ट्रोक तो देती है, फोर स्ट्रोक व्हीकल अगर धुआं जरा सा भी दे रही है और आपको जरा सा भी डाउट हो रहा है तो उस गाड़ी को आप ना खरीदें। तीसरी चीज आपको देखनी है, पूरे engine पे हर जगह आपको इंस्पेक्ट करना है ऑयल लीक्स।
अगर कहीं पे भी आपको ऐसा लग रहा है कि यहाँ से ऑयल लीक हो रहा है या ऑयल लगा हुआ है engine कवर पे थोड़ा बहुत, तो उस ऑयल को आप हटा के पूरा इंस्पेक्ट करिए कि engine उधर से ऑयल लीक हो रहा है या नहीं, क्योंकि engine से अगर ऑयल लीक हो रहा है इसका या तो ये मतलब है कि पैकिंग फट चुकी है, engine कभी ओवरहीट हुआ है, या ये मतलब है कि engine खुल चुका है, उसमें लोकल गैस्केट डली है और वो फट गई है, इस वजह से ऑयल लीक हो रहा है, या खुल चुका है या गलत तरीके से फिट हुआ है इसलिए ऑयल लीक हो रहा है। इसलिए ऑयल लीक्स पर आपको ध्यान रखना है कि ऑयल engine पे कहीं पे भी नहीं लगा होना चाहिए। ऑयल क्योंकि लगा रहता है तो वो अलग ही दिख जाता है, जिसमें डस्ट लगी रहती है वो, तो पूरा आपको उसे कंप्लीटली इंस्पेक्ट करना है। कहीं भी जहां पे engine के जो चिपकते हैं दो पार्ट्स, वहां पे कोई भी ऑयल लीक्स नहीं होने चाहिए। अगली चीज आपको check करनी है engine ऑयल का लेवल। हो सकता है बायर ने engine ऑयल का लेवल टॉप अप कर दिया हो, लेकिन इनकेस अगर उसने टॉप अप नहीं करा और शायद उसे भी नहीं पता कि उसका engine में प्रॉब्लम है या उसकी गाड़ी ऑयल खा रही है, तो वो प्रॉब्लम आपको पता चल जाएगी। अगर engine में ऑयल बहुत कम है और आपने check कर लिया उसको, आपको लगा कि बहुत कम engine ऑयल है, इसका मतलब या तो बायर ने ऑयल बदलवाया नहीं है बहुत टाइम से, और दूसरा मतलब ये कि गाड़ी ऑयल खा रही है। और ऑयल जरूरी नहीं है कि गाड़ी जब धुआं दे तभी खाए, नॉर्मली भी ऑयल कभी कभी गाड़ी जो है खाने लगती है या ऑयल लीक होने लगता है। तो जो गाड़ी ऑयल खा रही हो वो गाड़ी आपको कभी नहीं खरीदनी है। engine को अगर आपको check करना है कि engine खुला है, किसी ने खोला है या कोई टैंपरिंग हुई है engine के साथ, तो उसकी कोई परफेक्ट थ्योरी तो मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन ये थ्योरी जरूर बता सकता हूं कि engine engine के जो मेन बोल्ट्स हैं, जो हेड के बोल्ट्स हैं और जो ब्लॉक के बोल्ट्स हैं, वो नहीं खुले होने चाहिए, उन पर कोई निशान नहीं होना चाहिए या वो खुले नहीं होने चाहिए। और दूसरी चीज़ ये कि कभी ऐसा होता है कि जब आप engine को फिट करते हो वापस, तो उसमें पैकिंग के साथ साथ एक लॉक टाइट भी लगाया जाता है, तो वो जो लॉक टाइट या गैस्केट सिलिकॉन बोला जाता है, वो सिलिकॉन कभी बाहर के साइड भी निकला हुआ दिखने लगता है, तो engine में थोड़ी सी फिनिशिंग नहीं दिखती। तो जब फिनिशिंग ना दिखे और वहीं जो कनेक्ट जहां से हो रहा है engine वहां पे गैस्केट से बाहर से कुछ निकल रहा है, सिलिकॉन निकल रहा है, तो इसका मतलब शायद engine वो खुल चुका है। और अगर आपको ये check करना है कि engine खुला है या नहीं, तो एक चीज और बताऊंगा कि अगर आप scooter में check कर रहे हैं तो आप उसमें ये check कर सकते हैं कि जो स्विंग आर्म जहां से कनेक्ट होता है वहां के जो एक्सल के बोल्ट्स हैं वो सही कंडीशन में होने चाहिए, उन पर कोई निशान नहीं होना चाहिए कि जैसे वो खुले हैं या नहीं खुले, कुछ स्लिप का निशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो जो रहते हैं वो बहुत टाइट रहते हैं और उनको अगर कोई नॉर्मल मैकेनिक खोलना चाहता है विदाउट मशीन उनको अगर खोलना चाहता है तो उस पर हल्का सा निशान आ ही जाता है और हल्के से वो स्लिप हो जाते हैं। और अगर आपको bike का engine check करना है खुला या नहीं, तो जो फ्रेम से जहां से engine कनेक्ट रहता है वो वाले आप बोल्ट्स check कर सकते हैं, क्योंकि engine को खोलने के लिए उसे नीचे उतारना ही पड़ता है। तो जब फ्रेम्स जहां से भी engine कनेक्टेड है bike की चेसी पर, उन बोल्ट्स को आप check कर लीजिए कि उन पर कोई निशान ना हो। ये सब चीज़ें तो हुई कि आप bike को खड़ी हुई है आपके सामने स्टेबल, उसको आप check कर रहे हैं। अब जब आप गाड़ी चलाएंगे और आप ये कैसे पता लगा सकते हैं चला करके engine में कोई गड़बड़ है या नहीं, तो सबसे पहली चीज़ engine में अनयूजुअल वाइब्रेशंस नहीं आने चाहिए। जैसे आप नॉर्मली चला रहे हैं और उसमें वाइब्रेशंस आ रहे हैं, नॉकिंग और वाइब्रेशन में फ़र्क होता है। नॉकिंग अगर गाड़ी कर रही है तो या तो आप सही गियर पर नहीं चला रहे, या तो उसका कोई बेरिंग या जो स्विंग आर्म पाइवट के बेरिंग्स और कॉलर रहता है उसमें कुछ गड़बड़ है जब भी नॉकिंग गाड़ी करने लगती है। लेकिन नॉकिंग नहीं होनी चाहिए, नॉकिंग थोड़ी बहुत होगी भी तो चल जाएगा, लेकिन वाइब्रेशंस अनयूजुअल नहीं होने चाहिए, कोई अनयूजुअल साउंड नहीं होना चाहिए। अनयूजुअल साउंड तो कोल्ड कंडीशन में अगर आ रहा है तो engine में है प्रॉब्लम।
और अगर हॉट कंडीशन में आ रहा है, गर्म होके आ रहा है, तो गर्म होके आ रहा है तो ऑयल की प्रॉब्लम है, ऑयल बदलवा देंगे, वो engine साउंड चले जाएगा। और अगर आपको ये check करना है कि गाड़ी एक्सीडेंटल है या नहीं है, तो जो उसका इंश्योरेंस था या है अभी, तो इंश्योरेंस जो कंपनी जिसने करा है उस कंपनी को आप कॉल करके उसके इंश्योरेंस नंबर और इन सब से आप डिटेल्स निकलवा सकते हैं कि कितनी बार क्लेम हुआ है, किस किस चीज़ पर क्लेम हुआ है और कितना परसेंट पे क्लेम हुआ है। तो उससे भी आपको पता चल जाएगा कि एक्सीडेंटल तो नहीं है गाड़ी। तो ये सब कुछ चीज़ें थीं जो मुझे आपको बतानी थी कि जब भी आप गाड़ी का engine check करें तो आप ये सब चीज़ें ध्यान में रख सकते हैं। और अगर आपके दिमाग में ऐसी कुछ चीज़ आ रही हो कि engine कैसे check करें या कुछ एक अच्छा सा और पॉइंट आ रहा हो, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे भी बता सकते हैं और व्यूअर्स हैं उनको भी बता सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करके वहाँ भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। So guys, thanks for watching, stay tuned, till then wait for my next upcoming interesting video.